Hello everyone, how are you? Yes, I am very fine today. So, if you want to speak very fluent English, then you shall have to follow some basic instructions written on the board. अगर आप कम समय में बहुत बहतरीन English बोलना चाहते हैं, तो आपको कुछ basic instructions को follow करने होंगे. और यकीन मानिए, आप में से जो भी candidate instructions को follow करेगा, वो कम से कम समय में बहुत बहतरीन अंगरेजी सीखेगा. Let's come to the point and understand कि क्या कैसे points है, जिसको अगर हम follow करेंगे, तो कम से कम समय में बहुत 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 बहुतीन अंगरेजी सीखेगे. So the first point is, think positive, यानि आपको हमेशा positive सोचना है, और हमेशा आप अपने आप से बोलते रहे हैं, I can do it, I can do it, मैं कर सकता हूं. हमेशा एक positive environment आप बनाए, I can do it, I can do it, I can speak very fluent English, I can speak very fluent English, ये आपको एक positive environment देगा, कि आप हमेशा positive सोचेंगे, कि हाँ मैं कर सकता हूं, हाँ मैं बोल सकता हूं, तो आपको से positive सोचते रहना, negative field के तरफ आपको जाना ही नहीं है. Second point को हमनों समझेंगे, have some matters, यानि बातों का होना, matters का होना, अच्छी English बोलने के लिए matter का होना बहुत जरूरी है, अगर आपके पास matter नहीं है, तो आप बहतीन अंगरे जी नहीं बोल सकते हैं, for example, अगर माली जी आप बहुत अच्छे English बोलते हैं, बहुत बहतीन English बोलते और अगर मैं आपसे बोलों कि आप बराक उबामा के बारे में बोलें, तो अगर आपको बराक उबामा के बारे में मालूम ही नहीं है, आप जानते ही नहीं है, तो फिर आप क्या बोलेंगे, कुछ नहीं बोलेंगे, आला कि आप बहुत अच्छी English बोलते हैं, इसका matter मतलब क्या है कि matter का होना बहुत जरूर है English language में matter मिलेगा कैसे तो हर एक class हर एक वीडियो के अंत में आपको एक topic दिया जाएगा और उन्ही topics को आप जितना बढ़ा चड़ा कर लिख सकते हैं बढ़ा चड़ा कर लिखी जो भी matter सुनने वाला एक अच्छा बोलने वाला होता है for example अगर आप किसी Englishman से बात करें यानि किसी अंग्रेज से आप बात करेंगे तो आप उसी बाते जल्दे समझ में नहीं आएगी लेकिन इसी Englishman के साथ अगर आप एक महीने बिता लेजिए तो अब दीरे-दीरे क्या होगा आप उसकी बातों को समझना शुरू कर देंगे इसका मतलब क्या है हम उसको observe करना शुरू कर देते हैं observation is very important for English language for anything अगर आप observe करना चीजों को शुरू करते हैं तो आप सीखना शुरू कर देंगे यानि हमने क्या किया उस Englishman को एक महीने तक observe किया observation करने के हमारे skills जो समझने की capacity थी listening capacity थी वह क्या है वह बढ़ गई अब बढ़ने के वह से अब उसकी बाती हमें आसानी से समझ में आने लगी यानि चीजों को हमें observe करना है इसके लिए बहुत सारे वीडियो आपको दिये जाएंगे चैनल के माद्यम से उसमें बहुत सारे debates होगा group discussion होगा stage speeches होंगे conversation होगा उन सारे वीडियो को आप देखिए observe करिए कि उन वीडियो में क्या-क्या बोला गया है क्या-क्या matters है क्या-क्या meanings का इस्तेमाल किया गया है उन चीजों को observe करिए और उन सारी चीजों को आपको अपनी वे में बनाईए और अपनी तरीके से बोलने को खुशिश करिए अगर आप उसको अपने तरीके से बोलने का कोशिश करते हैं तो आप बहुत बहुत बहते नंगरे जी सिखेंगे So come to the next point, make it your habit, यानि किसी भी चीज को अगर आप अपनी आदत बना लेते हैं तो आदत को छोड़ाना बहुत मुश्किल होता है For example, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिने शाम को चाय पेनी के आदत हैं अब उनको इसी दिन चाय अपमत दीजी, क्या होगा? सरदर्द करने लगेगा उनका, पागल होने लगेंगे चाय के लिए यानि उनको चाय पेनी के क्या हो चुकी है? आदत हो चुकी है, जिस आदत को छुड़ाना बहुत ही मुश्किल है इसी तरीके से इंग्लिस लेंग्विज को आप अपने डेली रूटीन में बना दीजिए, इसको आदत बना दीजिए, जिसे मेले अंग्रेजी में बहुत है, आप नहीं माल लिजिए कि सामने जो भी कंडिएट है वो एक इंग्लिस मेंने, आप आपको हसकर या रोकर उसको अंग्रेजी में सिखाना है, अंग्रेजी में ही समझाना है अपने बातों को, आप इंग्लिस में हमें साब बोलिये, हर जग़ बोलिये, दोस्तों से बोलिये, स्कूल्स में बोलिये, कोल्यजेस में बोलिये, each and every places you have to speak all English, and English if you will speak, then it will become your habit, so come to the next point, vocab, यानि मेनिग्ज और idiom phrases English language के लिए meanings और idiom phrases बहुत important role निभाता है आपको बहतरी नंगरेजी बोलना है आप meanings कुछ अच्छे अच्छे select कर लिजिए, कुछ idiom phrases ले लिजिए इस class में या वीडियो के मातने से बहुत सारे आपको idiom phrases और meanings दिये जाएंगे, उसको आप अपने आपको सिखिएगा और बोलेगा तो meanings याद करिए, idiom phrases याद करिए उसको topics में लगाईए और बोलते रहे हैं कुछ प्रैक्टिस करिए उसका and at last प्रैक्टिस makes a man perfect यानि प्रैक्टिस से एक इंसान को perfect बनाता है वो किसी भी field में हो मालेजी हम लोग English सीख रहे हैं तो आकर English बहतिर हम कैसे बोलेंगे आपको वीडियो मिल गया आप चाजों को देख लिए, observe कर लिजिए idiom phrases मिल गया, उसका इस्तमाल कर लिए लेकिन बोलेंगे कैसे प्रेक्टिस करना पड़ेगा आपको यानि जो भी topics आप बनाएंगे उसको आप प्रेक्टिस करिए, बोलने की कोशिश करिए जब आप इसको प्रेक्टिस करना सुरू कर देंगे तो आपके English दीरे-दीरे इंप्रूव होना सुरू हो जाएगा So utilize all my instructions whatever I told you right now and speak it in your language और इन सब चीजों को अपने language में इस्तमाल करना सुरू कर दिए मैंने एक meaning यूज किया Utilize, इसका मतलब होता है काम मिलाना, परियोग मिलाना तो इन सारी चीजों को फॉलो करिए आने वाले समय में बहुत अच्छी English बोलेंगे और हरे क्लास और एक वीडियो के अंत में आपको जो टॉपिक्स दिया जाएगा उस टॉपिक्स को बनाईएगा मिनिंग से रिफ्रेज का इस्तमाल करिएगा और बहतरे इन इंग्लिस बोलने की कोचिश करना है ओके थैंक्यू वेरी मच